Short Time and Tricks के Part 54 में आपका स्वागत थे और इस वीडियो में को बताएंगे Time and Work के उपर एक Short Tricks जिस ट्रीक के मतब से Time and Work के उपर इस टाइब कोस्टन के अनसर आप बहुत यासन से Short Time के अंदर निकल सकेंगे और इस Short Tricks को प्रैक्टिस करने के लिए आपके लिए होगा Two Questions जो Question वीडियो के लास्ट में अवेलबल होगा तो चलिए At First Tricks देखने से पहले ट्रीक का जो की Question के हैं देख लेते हैं और ये पर कहा है कि 45 मैं किसी काम को 16 डेज में कॉंप्रिट कर सकते हैं जो की 45 मैं काम कोई स्टाट किया है देन 6 डेज बाद जो की 30 और मैं 30 मोर मैं जॉइन हुआ है उसी काम में तो बाकी जो रिमेनिंग वर्क है जो की 6 डेज बाद बाकी जो रिमेनिंग वर्क है ओ कितना दिन में complete होगा और ये पर option देगा है तो सिंपली देखें ट्रीक क्या है ट्रीक है जो की a into a small a minus b upon capital a plus capital b और ये पर a 45 मैं जो की a किसी काम को 16 डेज में complete कर सकते है जो की small a मान लीजिए और ये पर after 6 डेज 6 डेज बाद यानि की a मान लीजिए b, b डेज बाद 30 मोर मैं जॉइन हुआ है तो b capital b मैं जॉइन हुआ है तो बाकी जो remaining work है complete होगा a into a minus b upon a plus b टेज में और ये पर capital a जो की 45 a minus b जो की small a 16 minus small b जो की 6 आपन a plus b जो की capital a 45 plus capital b 30 आपका होगा 45 आपन ये पर add कर लीजिए जो की 75 5 into 10 और ये पर 5 से cancel होगा 9, 5 से cancel और ये पर 15 जो की 5 से 2, 3 and 3 into 3 जो की 3 into 2 जो की 6 डेज बाकी जो remaining work है जो की 6 डेज बाकी जो remaining work है 6 डेज में complete होगा option b आपका answer होगा और इस trick आप इस तरह से भी लिख सकते है जो की a मान लिजिए एक स्टेज में और ये पर y डेज बात जो की b join किया है b अदमी join हुआ है n की trick इस तरह से होगा जो की a into x minus y upon capital a plus capital b इस तरह से भी आप trick को write कर सकते है जो की आपका मर्जी है और इसी trick के मदद से जो की video के last में जो दो question होगा आपको solve करना है तो चले इसी trick के ओपर और एक question solve करके दिखाते हैं और यह पर second question देखे 12 men किसी काम को 9 days में complete कर सकते हैं 12 men जो की काम को start किया 6 days काम किया then 6 men जो की join हुआ है उसी काम में तो बाकी जो remaining work है जो की 6 days बाद बाकी जो work है कितना दिन में complete होगा और यह पर option देखे तो simply देखे 12 men capital A मान लीजिए small a जो की capital B join हुआ है small b days के बाद तो simply ठीक क्या होगा जो की a minus small a minus small b upon capital A plus capital B और यह पर capital A जो की 12 into a minus b जो की small a minus small b जो की 9 minus 6 आपन capital A small sorry capital B capital A 12 plus capital B 6 जो की आपका होगा 12 into 3 आपन एपर 18 3 into 6 18 और एपर 6 into 2 12 जो की 2 days आने की बाकी जो remaining work है जो की 2 days में complete होगा option A आपका answer तो उमीद है कि आप इस trick को समझ गया होगे और आप आपके लिए होगा इस सी trick के उपद जो की solve करके दिखाना है 2 questions जो की display में देखिए और यह पर आपके practice के लिए 2 questions वीडियो के आप फास्ट पॉज कर लिजे और इन दोनो questions copy में note कर लिजे इस वीडियो के trick के मदब से दोनो questions को solve कर लिजे इन दोनो questions के answer आप मुझे comment करके check कर सकते हैं So thank you so much for watching this video. मेल दे ने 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 वीडियो में.